गांधी फैमिली देश की सबसे पावरफुल और राजनितिक फैमिली है जब इस परिवार में हलचल होती है तो देश की सियासत से लेकर जनता के दिल तक असर होता है इसलिए इस परिवार की किसी भी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी घटना पर सुरखियां बन जाती है उसी कड़ी में गांधी परिवार में एक नाया मेहमान आया है जिसको लेकर मेडिया में खोब सुर्खियां बन रही है हम खबर बताएं उससे पहले आप से एक रिक्विस्ट है कि अगर आपको चैनल की खबरे अच्छी लग रही हैं तो देश के अखबारों में सुर्खियां बन जाती है घर में कुछ काम कम हो या नहीं लेकिन अगर अफवाह भी फैल जाये तो भारतिय राजनीती में तहल का मत जाता है जी हाँ अब उसी गांधी फैमली के मुख्य सोन्या गांधी परिवार में एक नया मेहमान आया है और इस मेहमान को गिफ्ट किया है कॉंग्रेस के पुरवध्धक्ष राहुल गांधी ने जी हाँ कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी के घर में एक नय मेहमान ने इंट्री ले ली है इस गांधी फैमिली के सदस्त का नाम नूरी है जो की एक पपी है खबरों की माने तो राहूल गांधी ने विश्व पशु दिवस के मौके पर मासोनिया गांधी को तोफे में जैक रसेल टेरी टियर नसल की एक पपी को गिफ्ट किया है कहा जा रहा है कि इस पपी का नाम नूरी है राहूल गांधी ने पपी नूरी का फोटो सोशल मेडिया पर शेयर भी किया है जिसमें राहूल गांधी सोनिया गांधी को नूरी को देते हुए नजर आ रहे हैं राहुल गांधी मास्तोनिय गांधी के लिए गोवा से नूरी को लाए हैं, उन्होंने अपने यूटूब चैनल पर शेयर किये एक वीडियो में अपनी गोवा ट्रिप को भी साज़ा किया था राहुल गांधी का ये गोवा ट्रिप अगस्त महीने में हुआ था इस पपी की नसल जैक रसेल टेरियर की एक नसल है राहुल गांधी ने नूरी को एक डॉग हाउस से लिया है जिसे शरवानी पित्रे नाम की महिला चलाती है उनका पेट डॉग्स का ही काम है कहा जाता है कि ये नसल ब्रिटेन की एक मशहूर नसल है और इसके नाम एक अनोखा रेकॉर्ड भी दर्ज है इसका वज़न 4-7 किलो होता है और मुचाई करीब 25 सेंटी मीटर होती है राहुल गांधी पेट डॉग खरीदने के लिए स्पेशली गोवा गय हुए थे राहुल गांधी को डॉग बहुत जादा पसंद है यही वज़ा है कि अपने गोवा ट्रिप के दौरान वो ये क्यूट पॉपी ले आए तो आप समझ सकते हैं कि सोनिया गांधी के घर कौन आया है और क्यों और क्यों गांधी फैमिली सुर्खियां बन रही है कर दो आप पस्टाउ्ड झाल गांधी लेड़ांधी लेड़ांधी फैमिली सुर्खियां भांधी लेड़ा है